अस्सलाम वालेकुम my YouTube friends and my beautiful viewers, how are you doing. आज हम जो एक हेयर मास्क तैयार करेंगे और कोई भी इसको यूज़ कर सकता है और वंस इन अ वीक तो आपको ज़रूर करना चाहिए। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन पे कि अगर आपके बाल जो हैं फ्रिजी हो रहे हैं और आपको बहुत ज़्यादा SILKY स्मूथ सा कोई लुक चाहिए तो उसके लिए बहुत बेहतरीन है। सबसे पहले हमें इसके लिए रिक्वायर होगा मेयोनीज़, अंडा, एग, विटामिन ई के कैप्सूल्स और कोई भी ऑयल। मैं यहाँ पे अपना free flow living hair oil use कर रही हूँ जो कि ऑर्गेनिक मेड से है, और आप चाहें तो कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं इसकी जगह पे, लाइक कोकोनट ऑयल हो गया या आप जो भी आपको सूट करता है ऑयल आप वो यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे ये ऑयल यूज़ कर रही हूँ क्योंकि हम लोग इसी को यूज़ करते हैं और ये एक इतना अच्छा ऑयल है जिसका रिव्यू मैं आपको पीछे दे दे चुकी हूँ। अच्छा, यहाँ पे जो हम हेयर मास्क बनाएंगे वो सिर्फ एक आ, मतलब जिनकी लेंथ, हेयर लेंथ जो है वो कमर से ऊपर तक की है, वो चार टेबल स्पून इस तरीके से बड़े वाले जो हैं वो मेयोनीज़ के लेंगे और एक अंडा लेंगे, ठीक है। जिनकी लेंथ इससे ज़्यादा है वो इसकी क्वांटिटी को डबल कर लेंगे, लाइक जिनकी हिप्स तक की लेंथ है या उससे नीचे तक की लेंथ है, नीज़ तक की है, थाइस तक की है, वो जो है उतने ही लाइक अपने हिसाब से चेंज करेंगे। अब यहाँ पे मैं एक जो है वो कैप्सूल जो है वो डाल रही हूँ अपना, ठीक है, विटामिन ई का। आप अगर जिनकी ज़्यादा है लेंथ वो दो डालेंगे, ठीक है। इसी तरीके से जो ऑयल डलेगा उसकी भी क्वांटिटी जो है वो डबल होती जाएगी। और यहाँ पे मैं इवियन का जो है वो विटामिन ई के कैप्सूल्स यूज़ कर रही हूँ और अपना ये फेवरेट हेयर ऑयल यूज़ कर रही हूँ। अगर आपने इसका पीछे जो है वीडियो नहीं देखी इस ऑयल की तो आप जाके देख लीजिएगा, मैं लिंक डाल दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और एक टेबल स्पून जो है भर के भर के आपने एक अपने हेयर मास्क में जो है उसको यूज़ करना है, एक से डेढ़ चम्मच, ठीक है। और जिनके बाल थोड़े लंबे हैं वो इस क्वांटिटी को डबल करेंगे। अब जो है वो इसको अच्छे से आप मिक्स करें, मिक्स करें, मिक्स करें, इस तरीके से मिक्स करें कि ये एक अच्छा जो है टेक्सचर में आ जाए। लाइक बहुत ज़्यादा रनी कंसिस्टेंसी भी नहीं होनी चाहिए इसकी और बहुत ज़्यादा थिक कंसिस्टेंसी भी नहीं होनी चाहिए, इक्वल इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। अच्छा, ये जो मैंने बताया है आपको हेयर मास्क, ये फुल PROTIEN Treatment है आपका घर पे यूज़ करने के लिए, कोई भी इसको यूज़ कर सकता है, मतलब आपको सैलून जाने की तो कोई ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। बेनिफिट्स इसके इतने हैं, मैं आपको जाके आगे बता दूंगी इन सारी जो चीज़ें इसमें मिलके ये मास्क बनाया है, आप इसको घर में लगाएँ। और बिलीव मी, मैं मुझे किसी भी इवेंट को अटेंड करने जाना होता है, लाइक शादी में जाना है या कहीं पे भी जाना है, इसको मैं एक दिन पहले अप्लाई करती हूँ। आपने इसको हमेशा एक दिन पहले अप्लाई करना है और देखें इसकी कंसिस्टेंसी जो है वो इस तरीके से हो गई है, ठीक है। अब बेनिफिट्स अगर हम मेयोनीज़ के देखें तो इतने ज़्यादा होते हैं कि ये प्रोटीन, विटामिन ई, विटामिन्स और फैटी एसिड से जो है बिल्कुल भरपूर होता है। म्योनीज़ जो है वो प्रोवाइड करता है आपके बालों को इंटेंस मॉइस्चराइजेशन हेयर स्ट्रेंड्स की, जो कि बेसिकली काफ़ी ज़्यादा लोगों की जो है वो नीचे से ड्राई हेयर्स हो जाते हैं, उनको बहुत ज़्यादा ये हेल्प आउट करता है। सुपर SHINY आपके बालों को बना देता है, प्रोटेक्ट करता है सन से आपके बालों को। आपके बालों में जो है एक एक्स्ट्रा लेयर ये ऐड करता है जो कि एक शील्ड की तरीके से आपके बालों को प्रोटेक्ट करती है डिफरेंट सन रेज से, जो कि हार्मफुल होती है हमारे बालों के लिए। आपके बालों का जो है पीएच बैलेंस को रिस्टोर रखता है। इसके अंदर जो विनेगर होता है और लाइम जूस होता है जिससे ये बेसिकली बनता है, वो हेल्प करता है कि आपके बालों के जो स्कैल्प है उसका जो पीएच बैलेंस है उसको मेंटेन रखे। जैसे कि 4.5 एंड 5.5 जो है वो अच्छा होता है पीएच बैलेंस आपका होना, तो उसको ये एक मेंटेन रखता है और इसकी वजह से जो है आपके बालों में बैक्टीरियल और फंगल इन्फेक्शन से पीएच बैलेंस को मेंटेन रखने की वजह से आपको जो है वो डैंड्रफ नहीं होते, आपके बाल जो है वो फ्रिजी नहीं होते। इसके अंदर जो है amino acids and fatty acids जो है वो नॉरिश करते हैं आपके बालों को, डीप कंडीशनिंग देते हैं। आप एग जो है उनके बेनिफिट्स में से एक ही है कि वो आपकी सपोर्ट करता है हेयर ग्रोथ को। इसके अंदर जो प्रोटीन है वो आपकी बालों के लिए जो है वो न्यूट्रिशन है एक तरीके से, और ये हेयर लॉस को बहुत ज़्यादा रोकता है। प्रोटीन की वजह से तो है आपके हेयर फॉलिकल्स जो हैं बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं, हेयर की इलास्टिसिटी जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। एग यॉक जो है वो उसमें बहुत ज़्यादा हेल्प करता है स्प्लिट एंड्स को रोकने में, इसकी वजह से जो है आपका हेयर टेक्सचर भी इंप्रूव हो जाता है। विटामिन ई जो है वो आपके प्रिवेंट करता है हेयर लॉस को और इम्प्रूव करता है आपके स्कैल्प में ब्लड फ्लो को और उसकी सर्कुलेशन को इम्प्रूव करता है, जिसकी वजह से आप हेयर ग्रोथ इंप्रूव हो जाती है। बैलेंसेस ऑयल प्रोडक्शन, लाइक आपके बालों में जो है ये मॉइस्चर को लॉक करता है बिल्कुल एक बैरियर बना के, और जिनके बालों में जो है ड्राई इरिटेटेड स्किन है, ये एक साइन होता है कि आपके अंदर जो है विटामिन ई की डेफिशिएंसी है। एड शाइन मतलब जिनके फ्रिजी हेयर्स हैं उनको क्योर कर कर आपके हेयर क्यूटिकल के ऊपर जो एक फैट लेयर होती है वो अगर लूज़ हो जाए तो आपके जो है बाल जो है वो SHINY नहीं लगते, उसको ये मैनेज करता है ताकि जब आप अपने बालों को स्टाइल करो तो वो अच्छे से दिखें। अच्छा, अब ये जो इसको अप्लाई करने का तरीका है कि आपने स्कैल्प से लेके पूरे जो है बालों में अच्छे से लगाना है, उसके बाद जो है इसको एक घंटे के लिए छोड़ देना है और शावर कैप जो है वो पहन ले पहन लेना है और उसके बाद जो है इसको आराम से आप एक घंटे तक लगे रहने दें। उसके बाद आप इसको फ्रेश वाटर से धो लें और वॉश करने के बाद जो है आप एक दिन के अंदर जो है देखेंगे कि इसके अंदर कितना आपके बालों में ये वॉल्यूम ऐड करेगा। इसको आप वंस इन अ वीक करें और देखें जब मैंने अपने बालों को वॉश किया तो बाल इस तरीके से दिखने लगे। ठीक है, तो ये जो है बहुत अच्छी एक रेमेडी है। अगर आप ऑयलिंग करते हैं साथ में इसको भी एक अच्छी तरीके से हफ्ते में एक मरतबा करेंगे तो आपको तीन चार महीनों के अंदर जो है वो बहुत ज़बरदस्त जो है वो डिफरेंस दिखने लगेगा। कोई भी जो चीज़ होती है वो स्टार्टिंग से जो है वो कोई फ़र्स्ट एप्लीकेशन से जो है वो आपको एक वास्ट डिफरेंस नहीं दिखेगा। लेकिन मैं ये बिलीव करती हूँ कि अगर, क्योंकि हम ये टोटली ऑर्गेनिक और केमिकल फ्री प्रोडक्ट्स यूज़ करें तो ये टाइम लेते हैं, लेकिन इनका जो रिज़ल्ट होता है और इनके जो इफ़ेक्ट्स होते हैं वो लॉन्ग लास्टिंग होते हैं, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। ठीक है, तो होपफुली आपको ये वीडियो मेरी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अगर आपको ऐसी वीडियो देखनी है तो कमेंट और अपनी डाइट में जो है बहुत ज़्यादा पानी ऐड करें आप लोग, इस तरीके से ना रहा करें, अपने आप को हाइड्रेट किया करें। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।